हेलो एवरीवन, इस वीडियो में डिस्कस करूंगा CSIR NET 2020 के क्वेश्चन को। इसके बाद भी मैं कई सारे क्वेश्चन को लाऊंगा, लेकिन ये अभी यहाँ पर सिर्फ एक क्वेश्चन को डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी कंप्लीट पेपर देखा नहीं है। तो जनरली ये क्वेश्चन हमारा था Island biogeography से, जो कि इकोलॉजी में एक टॉपिक है हमारा। तो ये क्वेश्चन काफ़ी ईजी था, इसके ग्राफ को देखकर ही क्वेश्चन ईजिली सॉल्व हो जाता है, इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जनरली जो Section C है हमारा वहाँ पे हमारे पास टाइम कम होता है और हमें एक एक क्वेश्चन जल्दी से करना होता है और करेक्ट करना होता है, तो उसके लिए टाइम काफ़ी कम होता है और क्वेश्चन काफ़ी बड़ा होता है। तो अगर आपने थ्योरी या जो भी टॉपिक है वो अच्छे से पढ़ा है तो आपको देख के ही समझ में आ जाता है कि क्वेश्चन कहाँ से है और क्या ये पूछना चाह रहा है। तो जनरली ये है हमारा Island biogeography से, जो एक थ्योरी है इकोलॉजी में जो कहता है कि इमिग्रेशन और एक्सटिंक्शन का रेट एक किसी आइलैंड में कैसे अफेक्ट होता है। मैं थ्योरी किसी दिन बाद में डिस्कस करूंगा, अभी हम सिर्फ क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। मैं कुछ चीज़ें बता देता हूं, जैसे कि यहाँ पे जो आइलैंड है, आइलैंड का मीन्स होता है कि कोई भी आइसोलेटेड आइलैंड वो कहीं पे भी हो सकता है, लेकिन उसे आइसोलेटेड होना चाहिए। तो एक आइसोलेटेड आइलैंड में छोटे या बड़े जो कि आइसोलेटेड है वहाँ पर rate of extinction and immigration दो चीज़ें होती हैं, वो कैसे अफेक्ट होंगी, यही हमारा Island biogeography कहता है। और जो हमारा rate of extinction as well as rate of immigration है उसे इफेक्ट करने वाली दो चीज़ें मेन होती हैं। एक होता है हमारा आइलैंड का साइज, जो कि या तो स्मॉल होगा या लार्ज होगा, और दूसरा हमारा location of island to mainland, that means कि मेनलैंड से हमारा जो आइलैंड है वो कितना दूर है, नज़दीक है या ज़्यादा दूर है। तो ये दो चीज़ें काफ़ी मैटर करती हैं हमारा रेट ऑफ एक्सटिंक्शन में और रेट ऑफ इमिग्रेशन में। तो यहाँ पे यही चीज़ें पूछी गई हैं। यहाँ पे पूछा गया है researcher working on island biogeography mapped how isolation control immigration, जिसे कि आई से रिप्रेजेंट किया गया है, एंड एरिया कंट्रोल एक्सटिंक्शन। जैसा कि मैंने बताया आपको कि दो चीज़ें यहाँ पे अफेक्ट करती हैं, एक तो आइलैंड का साइज, दूसरा उसकी लोकेशन कितनी दूर है, नज़दीक है। Will act on number of species present on the island. He forget to label the size of the island, small or large, and the location of the island, जो कि या तो नियर होगा या फार होगा, ऑन the graph. तो कह रहा है कि रिसर्चर था जो कि लेबल करना भूल गया है इस ग्राफ को, वहाँ पे हमें बताना है। जनरली ये ग्राफ हमारा Island biogeography का ही है, सिंपल सा ग्राफ है। यहाँ पे जो हमारा वाई एक्सिस होता है वहाँ पे क्या रिप्रेजेंट किया जाता है, रेट ऑफ एक्सटिंक्शन या इमिग्रेशन, दोनों को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यहाँ पे जो आपको दिख रहा है यहाँ पे आई, आई हमारा इमिग्रेशन रेट को रिप्रेजेंट कर रहा है, जबकि जो ई है एक्सटिंक्शन रेट को। और इन दो चीज़ों को कैसे साइज ऑफ आइलैंड इफेक्ट करेगा और लोकेशन ऑफ आइलैंड कितना दूर है मेनलैंड से, ये इफेक्ट कैसे करेगा, यही हमें यहाँ पे देखना है।
एक्स एक्सिस पे हमारा क्या दिया है, नंबर ऑफ स्पीसीज प्रेजेंट, या ज़्यादा होंगी या कम होंगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे ई या एक्सटिंक्शन रेट कैसे अफेक्ट होता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे साइज ऑफ आइलैंड को, ठीक है। जो साइज ऑफ आइलैंड है जनरली ये अफेक्ट करता है हमारा जनरली एक्सटिंक्शन रेट को। एक्सटिंक्शन रेट को हमारा साइज ऑफ आइलैंड कंट्रोल करता है, क्योंकि अगर हमारा जो आइलैंड है उसका साइज क्या होगा, स्मॉल होगा, तो वहाँ पर एक्सटिंक्शन के रेट ज़्यादा होंगी, क्योंकि वहाँ पर रिसोर्स कम होंगे, इसलिए वहाँ पर एक्सटिंक्शन ज़्यादा होगा। तो हमारा ई क्या रिप्रेजेंट करेगा, क्योंकि ये वाला हमारा ग्राफ क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि यहाँ पर एक्सटिंक्शन हाई है। हाई एक्सटिंक्शन मीन्स सबसे ज़्यादा हाई है, इसका मतलब यहाँ पर जो साइज ऑफ आइलैंड है वो क्या है, स्मॉल है। यहाँ पर हम स्मॉल लिख देते हैं। उसके बाद नीचे वाला देखते हैं हम, जो नीचे वाला ई रिप्रेजेंट किया गया है जहाँ पर डी लिखा है, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे एक्सटिंक्शन का रेट लो है, that means कि हमारा जो आइलैंड का साइज है वो लार्ज है और वहाँ पर रिसोर्सेज काफ़ी हैं, इसलिए वहाँ पर एक्सटिंक्शन का रेट क्या है, कम है। यहाँ पर लो दिख रहा है आपको, ऊपर वाले में आपको हाई दिख रहा है एक्सटिंक्शन, तो यहाँ पर लो है, that means कि जो हमारा आइलैंड है उसका साइज क्या है, लार्ज है। ये दो चीज़ें हमने लिख दी यहाँ पे। उसके बाद है हमारा आई। यहाँ पे आई मैंने आपको बताया कि क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, इमिग्रेशन। अब इमिग्रेशन को क्या इफेक्ट करता है जनरली थ्योरी के अकॉर्डिंग। यहाँ पे एक थ्योरी है बाय Island biogeography, जिसमें कहा जाता है कि जो आइलैंड का लोकेशन है मेनलैंड से या तो दूर होगा या नज़दीक होगा, नियर या फार, तो उससे हमारा इमिग्रेशन, इमिग्रेशन उससे हमारा इफेक्ट होता है। तो हमारा हाई इमिग्रेशन कब होगा, जब हमारा आइलैंड क्या होगा, नज़दीक होगा कि दूर होगा। जब हमारा आइलैंड हमारा नज़दीक होगा तो वहाँ पे इमिग्रेशन ईजिली हो जाएगा। That means वहाँ पे बहुत सारी स्पीसीज ईजिली माइग्रेट कर पाएंगी। That means यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, नियर। यहाँ पे हम नियर लिख देंगे। जबकि जो नीचे है that means कि low immigration rate, that means कि जो हमारा आइलैंड है वो दूर है मेनलैंड से, यहाँ पे हम फार लिख देंगे। ठीक है, चार चीज़ें हो गई हमारा। चार चीज़ें हमें रिप्रेजेंट करनी थी, near, far, small and large. कैसे हमारा एक्सटिंक्शन और इमिग्रेशन को हमारा ये दो चीज़ें अफेक्ट करती हैं, क्योंकि जो मेनलैंड है अगर वहाँ से, क्योंकि जो आइलैंड है आइसोलेटेड, वहाँ पर जो स्पीसीज आएंगी वहाँ पर तो ओरिजिनेट होंगी नहीं, वो कहीं से आएंगी जो कि मेनलैंड से आएंगी। मेनलैंड जो बड़ा जियोग्राफिकल एरिया होता है, तो वहाँ पर अगर हमारा जो आइसोलेटेड आइलैंड है वो नज़दीक होगा तो वहाँ पर जल्दी से इमिग्रेशन होगा। That means कि वहाँ पे इमिग्रेशन का रेट हाई हो जाएगा। ये दो चीज़ें यहाँ पे पूछी गई थी, तो इसका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन सी है यहाँ पे।
ये वाला जो हमारा ए है क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, नियर कर रहा है, बी हमारा far, C small and D large, जो कि मैंने आपको बताया यहाँ पे। तो जो Island biogeography है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है CSIR NET के रिगार्डिंग। किसी सेपरेट वीडियो में ये टॉपिक को डिस्कस कर दूंगा। यहाँ पे ये क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व हम कर सकते हैं। हालांकि मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि एग्ज़ाम हॉल में या वहाँ पे पेपर सॉल्व करना काफ़ी टफ होता है, लेकिन अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप इसे ईजिली कर सकते थे, क्योंकि ग्राफ को देख के ही पता चल जा रहा है कि ये Island biogeography से लिया गया है। और यहाँ पे दो ही चीज़ें हमें याद करनी होती हैं कि जो साइज ऑफ आइलैंड है वो कैसे इफेक्ट करता है हमारा एक्सटिंक्शन को, और जो लोकेशन है आइलैंड की मेन लैंड से वो कैसे इफेक्ट करती है इमिग्रेशन को। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, बाकी मैं बाद में बहुत सारे क्वेश्चन और भी लाऊंगा। Thanks for watching this video.